Hi everyone and welcome to educaptain. So बेटा आज है हमारा डे टू। इससे पहले पाँच घंटे की मैंने वीडियो अपलोड की थी और मैंने आपको होमवर्क दिया था कि बेटा मैं अगले एक डेढ़ हफ्ते वीडियो नहीं डालूंगा, आप इसको कंप्लीट करके रखना, और मुझे उम्मीद है आपने उसको कंप्लीट किया होगा। अगर आप आज से भी ये वीडियो देखना शुरू कर रहे हो बेटा, मैं आपको एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बता रहा हूँ। CUET/IPMAT 2024 देने का अगर आप प्लान कर रहे हो ना, this video is for you. आपको English लैंग्वेज के लिए कहीं कुछ उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो यार बेटा, यहाँ पे जो है आप लोग आ जाओ जरा, ठीक है। मैंने आप लोगों के लिए जो है पाँच घंटे की एक वीडियो डाली, चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर आप लोगों को मिल जाएगी। अगर आप आज से भी शुरू कर रहे हो, थोड़ा थोड़ा जो है इसको करना शुरू करो। देखो मैं आपको प्रॉपर पूरा मांजरा समझा देता हूँ कैसी चीज़ें आपकी प्रिपेयर होगी। दो प्लेलिस्ट आपके दिमाग के अंदर होनी चाहिए। एक प्लेलिस्ट ये जिसके अंदर पाँच घंटे की वीडियो है और आज की हमारी प्रैक्टिस क्वेश्चन जो हैं वो इसके अंदर ऐड होते रहेंगे। प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराने का मेरा उद्देश्य क्या है, कभी कभार ये होता है कि बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं उसकी भी हम प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो बहुत सारे रूल्स हमारे वैसे ही माइंड के अंदर आ जाते हैं, और ये क्वेश्चंस वो होंगे जो कि एग्जैक्ट आपके पेपर के अंदर आपको दिख रहे होंगे। ये पाँच घंटे की वीडियो के देखने के बाद आपको जो है ये क्वेश्चंस की आगे इसके अंदर ऐड होते रहेंगे। मैं ऑल्टरनेटिव ऑल्टरनेटिव आपके पास एम डब्ल्यू एफ में जो है वो आता रहूँगा। अब उसके बाद यहाँ पे बेटा आप देखोगे कि मेरी ना 2022 की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। अब आप बोलोगे कि सर 2022 की प्लेलिस्ट 2024 के अंदर काम आएगी या नहीं आएगी? एक बात बताओ, 2022 के अंदर English अलग थोड़ी होती थी? अरे यही तो English होती थी। एक बात बताओ यार, यहाँ पे अगर मैं तुम लोगों को टेंसेस पढ़ाए हैं, तुम ये कंटेंट देख रहे हो, बच्चे बोलते हैं कि सर वोकैबुलरी के लिए कहाँ भागे। मैं इसका सॉल्यूशन दो साल पहले कर चुका हूँ, आज तक ये वीडियो चलती है और आज तक इस वीडियो के अंदर से एग्जैक्ट वर्ड आते हैं। पूरी वर्ड पार मेड इजी करा रहे कि बेटा छह घंटे की वोकैबुलरी की अगर आप लोगों को चिंता है ना, ये वीडियो उठा के करना शुरू कर देना। मैं प्लेलिस्ट ऊपर ही पिन कर दूंगा, ये वीडियो देख लेना वोकैबुलरी की डेली बेसिस पे। इस वीडियो में से जो है वो चीजें कंप्लीट करते रहो, सॉर्टेड। और उसके बाद सीक्वेंस के अंदर जो है बेटा अपनी चीजें जो है वो कवर करते रहना। मैं वादा कर रहा हूँ आप लोगों से, आपकी कंप्लीट preparation हो जाएगी, कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैं आप लोगों को चीजें अगर दिखा दूं ना बेटा, नाउन पाँच घंटे का पढ़ाया हुआ है, ईडियम एंड फ्रेजेस डेढ़ घंटे का, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो है आपको एक घंटा मतलब लगभग डेढ़ घंटे का पढ़ाया हुआ है, प्रोनाउन आपको दो घंटे का पढ़ाया हुआ है, एडजेक्टिव पढ़ाया हुआ है, आप लोगों को आर्टिकल्स पढ़ाए हुए हैं, प्रेपोजिशन पढ़ाया हुआ है, टेंसेस पढ़ाया हुआ है, वर्ब पढ़ाया हुआ है, active passive narration, adverb, conjunction, subject verb agreement, parajumbles, सब कुछ पढ़ाया हुआ है, वोकैबुलरी तक पढ़ाई हुई है, कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को, ठीक है। देन उसके बाद अगर आपका कोई भी Doubt होता है बेटा, आप मेरे से Telegram पे पर्सनली कनेक्ट हो सकते हो एंट्रेंस की महफिल पर। यहाँ पे आप लोगों की प्रॉपर पूरे जो डाउट्स हैं मैं ले रहा होता हूँ। बाकी आप चाहते हो कि सर हमारी जो है एक full fledged step by step preparation हो जाए, तो आप मेरे प्रीमियम कोर्स के अंदर भी जो है बेटा एनरोल कर सकते हो, मैं आप लोगों को बता दूं, आपको आना study dot educaptain dot in पर। यहाँ पे बेटा जो हमारा एवेंजर्स गोल्ड बैच है, ये एवेंजर्स गोल्ड बैच के अंदर अगर आप CUET, IPMAT, Indore, Rohtak, JIPMAT, Saint Mumbai, Christ University, NPAT, IP University target कर रहे हो, एवेंजर्स गोल्ड बैच के अंदर आपकी कंप्लीट English लैंग्वेज की preparation होगी। प्लस आपका जो है आपको मॉक टेस्ट, सारे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, Commerce डोमेन के मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, English के मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, हायर मैथ्स, अप्लाइड मैथ्स, और उसके साथ साथ आपको IPMAT इंदौर, रोहतक सबके मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। इसी बैच के अंदर आपका जनरल टेस्ट भी प्रिपेयर होगा, हायर अप्लाइड मैथ्स सब कुछ प्रिपेयर होगा। तो अगर आप चाहते हो कि प्रीमियम फैमिली का पार्ट बनना, educaptainSquad का पार्ट बनना, तो आप एवेंजर्स बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलो यार अब जरा हमारे क्वेश्चंस की ओर प्रस्थान करते हैं, क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर जो है, a long and aggressive speech, एक ऐसी स्पीच जो कि लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए दी जाती है। और इसको मैं मोटा मोटा अगर कहूँ ना तो ये हमारी बेटा कौन सी स्पीच होती है, ये हमारी फॉल्स स्पीच होती है। ये होती है बेटा हमारी फॉल्स स्पीच, ठीक है। यहाँ पे फॉल्स स्पीच को हम क्या कहते हैं, देखो प्रोलॉग आपका होता है जो कि बुक का इंट्रोडक्शन होता है, इंट्रोडक्टरी पेज जो बुक के होते हैं उसको हम प्रोलॉग कहते हैं, ठीक है। एलिक्वेंस हमारा क्या होता है, एलिक्वेंस होता है एक बहुत ही लॉजिकल स्पीच, ठीक है। तो ये तो आपका एंटोनिम हो गया, ठीक है, ये तो आपका एंटोनिम हो गया। यहाँ पे एक्चुअल में आपसे पूछा क्या है, यहाँ आपसे पूछा है कि भाई इस इन सारे वर्ड्स की जगह हम एक वर्ड और क्या लगा सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कि ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का, ठीक है भाई, बात आ रही समझ में। तो यहाँ पे प्रोलॉग होता है बुक का पेज, इंट्रोडक्टरी पेज, एलिक्वेंस होता है जो हमारा, अ, बहुत ही लॉजिकल स्पीच हो, लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं लॉन्ग एंड अग्रेसिव स्पीच, मतलब कि फॉल्स स्पीच। डिस्कशन होता है, जैसे कि अब मैं ये क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर रहा हूँ तो दिस इज डिस्कशन। हरांग जो होता है, हरांग का मतलब होता है आपका फॉल्स स्पीच, अग्रेसिव स्पीच, एक ऐसी स्पीच जो लोगों को, एक ऐसी फॉल्स स्पीच जो कि लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए दी जाती हो, ठीक है, जो कि हिटलर हमारे देते थे। तो a long and aggressive speech मतलब हरांग। सॉर्टेड, कोई दिक्कत कोई परेशानी। ये क्वेश्चन बेटा प्लीज आप लोग नोट करते हुए जरूर चलना, क्योंकि अ-, अगर आप लोग नोट नहीं करोगे, इनके नोट्स नहीं बनाओगे तो बहुत दिक्कत जो आपको आ जाएगी। चले बेटा आगे, नेक्स्ट है हमारा I have not saw him since I have leave the town. अब एक बात बताओ, यहाँ पे उसने क्या बोला है कि मैंने उसको नहीं देखा जब से मैंने गांव छोड़ा है, है ना। हमेशा ध्यान रखना, यहाँ पे अगर गांव जब भी छोड़ा होगा उस बंदे ने तो ये एक पॉइंट ऑफ टाइम पे छोड़ा होगा, है ना, बिल्कुल एक पॉइंट ऑफ टाइम पे छोड़ा होगा, सही बात है। और जब कभी भी टेंसेस के अंदर बेटा बात किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे की जाती है तो हमेशा से वो जो टेंस है हमारा प्रेजेंट पार्टिसिपल के अंदर आता है। कैस-, किसके अंदर आता है बेटा, प्रेजेंट पार्टिसिपल के अंदर आता है, ठीक है। और प्रेजेंट पार्टिसिपल का हमारा जो रूल होता है वो हमारा रूल क्या होता है बेटा कि सबसे पहले हमारी हैज, हेल्पिंग वर्ब हैज या फिर हैव आ रही होती है, एंड then उसके बाद हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है आगे आती है। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से रखना, ध्यान से समझना कि यहाँ पे अगर मैं देखूं हैव मेरा ठीक है कि मेरी हेल्पिंग वर्ब लगी हुई है, ठीक है, यहाँ पे ये मेरी हेल्पिंग वर्ब है, आई मेरा क्या है बेटा, आई है मेरा सब्जेक्ट। एक सेकंड, यहाँ पे मेरा पेन नहीं चल रहा, ये हो गया मेरा सब्जेक्ट, ठीक है। नॉट मेरा क्या होता है, ध्यान रखना, नॉट होता है मेरा एडवर्ब ऑफ नेगेशन। क्या होता है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन होता है। ये हो गया मेरा एडवर्ब ऑफ नेगेशन, ठीक है। सो अब देखो यहाँ पे अगर मैं वर्ब की थर्ड फॉर्म की बात करता हूँ तो हमारा सी, सॉ एंड देन हमारा सीन होता है बेटा। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म हमारी सीन होती है। तो यहाँ पे क्या है, मेरा सॉ नहीं आना चाहिए, मेरा आना चाहिए seen. I have not seen him since I have leave the town. अब देखो आपके दिमाग के अंदर ये भी आ सकता है कि सर ये अगर मुझे क्लिक नहीं हुआ तो यहाँ पे और भी सिंस की तरफ से तो कोई Doubt नहीं, तो मैं आपको बिल्कुल तृप्त कर दूंगा इसके अंदर। देखो बेटा यहाँ पे अगर मैं आपसे सिंस की बात करता हूँ, दो चीज़ें होती है, एक होता है हमारा सिंस, ठीक है, और दूसरा होता है हमारा फॉर। जब कभी भी आपका जो टेंस होगा वो कोई पॉइंट ऑफ एक्शन की बात करेगा, मतलब कि किसी पॉइंट ऑफ टाइम की बात करेगा, तो वहां पे हमेशा मेरा जो है वो सिंस लगेगा कि भाई मैं तुझे दिवाली से याद कर रहा हूँ, ठीक है, मैं तुझे पिछली रात से ढूंढ रहा हूँ, भाई कहाँ था तू, तो यहाँ पे बिल्कुल पॉइंट ऑफ टाइम बता दिया, ठीक है। लेकिन फॉर हमारा लगता है जब कभी भी पीरियड ऑफ टाइम की बात हो रखी होती है कि भाई मैं तुझे जनवरी से ढूंढ रहा हूँ, मैं तुझे फरवरी से ढूंढ रहा हूँ, मैं, मैं, मैं तेरे से फरवरी से बात करना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो वहाँ पे हमारा हमेशा से क्या लगता है, फॉर लगता है। तो अब जरा यहाँ पे ध्यान से समझते हैं, अगर मैं ऑप्शंस को एलिमिनेट करना भी चाहूँ तो मेरे को क्या पता चलेगा कि देखो यार ये तो बात बिल्कुल तय है कि ऐसा तो है नहीं इस सेंटेंस के अंदर कि इंप्रूवमेंट नहीं होगी। यहाँ पे देखो ये भी कसम मत खा लेना कि अगर क्वेश्चन दिया है तो हमेशा से इंप्रूवमेंट होगी ही होगी, कभी कभार इंप्रूवमेंट नहीं भी होती, ठीक है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है कि कभी कभार नो इंप्रूवमेंट भी हमें टिक करना पड़ता है। तो देखो यहाँ पे ये तो मुझे पता चल गया कि इंप्रूवमेंट तो है, ठीक है, और क्या है वो भी हमने सॉर्ट कर ही लिया। अब लेकिन ऑप्शंस को अगर देखते हैं, since, uh, seen him since I last left, तो देखो ये तो मेरे को अभी पता चला ही है कि हाँ भाई यही होना चाहिए, बट आगे के ऑप्शंस भी देख लेते हैं। See him since I last left, तो देखो सी तो मेरा आ नहीं सकता क्योंकि मेरा जो है पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है और यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म के अंदर ही आएगा, ठीक है। Seen him for I last left, तो फॉर मेरा आ नहीं सकता बेटा, फॉर क्यों नहीं आएगा क्योंकि पीरियड ऑफ टाइम की बात नहीं हुई है, यहाँ पे सिंस ही आना है, तो इसका मतलब है कि मेरा यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। करेक्ट सेंटेंस, अ, जो मेरा बनेगा वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, करेक्ट मेरा आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए बनेगा। सॉर्टेड, कोई दिक्कत कोई परेशानी इसके अंदर आई होप बेटा आप लोगों को नहीं होगी। चले इजाजत दे रहे हो आगे बढ़ने की, ठीक है बेटा। चलो देखते हैं जरा नेक्स्ट है, she got a lucrative job for a translator because she was dash in a French. अच्छा, ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है आप लोगों का कि प्रॉफिटेबल, है ना, कि उसको बहुत ही अच्छी लग रही है वो जॉब, बहुत ही प्रॉफिटेबल है वो जॉब उसके लिए। तो यहाँ पे हमें जो है, अ, क्या कहते हैं fill in the blank fill करना है। तो यहाँ पे देखते हैं सफिशिएंट, एफिशिएंट, डेफिशिएंट और प्रोफिशिएंट। देखो सफिशिएंट का मतलब क्या होता है, सफिशिएंट का मतलब होता है किसी चीज़ को पर्याप्त होना, किसी चीज़ का पर्याप्त होना। जैसे कि मान लेते हैं कि भाई मुझे चार रोटी की भूख है, ठीक है, अ, मेरी मम्मा ने मुझे चार रोटी ही दे दी, तो ये क्या है, वो मेरे लिए सफिशिएंट है, वो मेरे लिए पर्याप्त है, तो दैट इज सफिशिएंट। एफिशिएंट का मतलब होता है कि भाई कोई काम कितना जल्दी हो रहा है और कितना ऑर्गेनाइज तरीके से हो रहा है, वो उसकी एफिशिएंसी होगी, है ना। मतलब कि एक काम को जो है वो कोई एक पर्सन ले, मान लेते कि ये हमारा चंपकलाल ए है, ठीक है, दिस इज आर चंपकलाल। मान लेते कि भाई चंपकलाल किसी काम को करने के अंदर, अ, टू आवर्स लगा लेता है, ठीक है, तो ये इसकी एफिशिएंसी है ना उस एक काम को करने की, ठीक है। दूसरा है मेरे चंपकलाल बी, चंपकलाल बी जो है वो काम जो है वो, अ, डेढ़ घंटे के अंदर, अ, डेढ़ घंटे के अंदर कर ले जाता है, तो ये इसकी एफिशिएंसी है। तो ये सबकी एफिशिएंसी अलग-अलग होती है, तो मतलब कि वो काम कितना जल्दी हो रहा है और कितना ऑर्गेनाइज हो रहा है, ये एफ-, एफिशिएंट का मतलब होता है। डेफिशिएंट का मतलब होता है किसी चीज़ की कमी होना, ठीक है, कि भाई ये कैल्शियम डेफिशिएंट है, इसके अंदर विटामिन सी की कमी है, वो डेफिशिएंट होना। प्रोफिशिएंट का मतलब होता है हमारा, अ, किसी चीज़ के अंदर प्रोफिशिएंट का मतलब होता है निपुण होना, उस चीज़ के अंदर निपुण होना। तो आपको जॉब कब मिलती है, एक जॉब जो कि आपकी प्रॉफिटेबल जॉब है वो आपको कब मिलती है, जब आप उसके अंदर प्रोफिशिएंट होते हो, उस काम के अंदर प्रोफिशिएंट होते हो। अगर उनको ट्रांसलेटर की जॉब मिली है तो जाहिर सी बात है वो ट्रांसलेशन के अंदर प्रोफिशिएंट होंगे, तभी उन्हें ट्रांसलेटर की जॉब मिले। सफिशिएंट नहीं, सफिशिएंट नहीं, उन्हें ये नहीं है कि भाई उन्हें भूख थी या उन्हें जॉब की भूख थी तो उन्हें वहां पे जॉब मिले, ना ना ना, वो उस काम के अंदर प्रोफिशिएंट है तभी उन्हें वो जो है वो जॉब मिली। हालांकि यहाँ पे देखो आपका सफिशिएंट और एफिशिएंट बहुत क्लोज है, तो यहाँ पे थोड़ा सा बस आप अगर दिमाग से सोचोगे तो आप करेक्ट ऑप्शन तक जो है, अ, पहुंच जाओगे, दैट इज हमारा प्रोफिशिएंट। बात आ रही समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The ship sailed smoothly owing to the winds, owing dash winds. अब देखो टू का मतलब, ओइंग टू का मतलब क्या होता है बेटा हमारा, बिकॉज ऑफ, ठीक है, बिकॉज ऑफ। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है क्वेश्चन, आपको ये कह रहा है कि जो शिप है वो आपकी बहुत ही स्मूथली चल रही है, है ना। अब देखो शिप हमारी स्मूथली चलेगी कैसे, ठीक है, मान लेते कि भाई ये अपना पानी है, ठीक है, और ये मान लेते ये रही अपनी शिप, ठीक है, आधी जो है वो पानी के अंदर है। चलो भाई, अब शिप हमारी जो है वो कब बेहतर तरीके से चलेगी, अगर हमारी शिप इस डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है, ठीक है, और अगर पीछे से विंड जो है वो विंड भी उसे इसी का सहारा दे दे, इसी डायरेक्शन के अंदर सहारा दे दे, तो जाहिर सी बात है कि शिप हमारी बहुत स्मूथ चलेगी, है ना। अगर मेरी जो विंड है वो इस डायरेक्शन के अंदर चलना शुरू हो जाए तो वो तो, तो फिर हमारी शिप ठीक से चल नहीं पाएगी। तो यहाँ पे शिप मेरी स्मूथली कब चलेगी, जब फेवरेबल उसके पास एयर कंडीशन होगी, मतलब एयर कंडीशन एज इन कि जो एटमॉस्फेयर की हवा है वो बहुत ही उसके अनुकूल होगी, ठीक है, बात आई समझ में। पहला ऑप्शन दिया हुआ है turbulent, the ship sailed smoothly owing to turbulent winds. एक बात बताओ, टर्बुलेंट का मतलब क्या होता है, उथल पुथल। अगर मान लो हवा ऐसे ऐसे चल रही है भाई, तो शिप हमारी भी ऐसी ऐसी चलेगी, स्मूथली तो चल नहीं पाएगी। दैट मीन्स कि ये भाई हमारा ऑप्शन करेक्ट नहीं हो पाएगा, सही है।
नेक्स्ट है हमारा टेम्पेस्चुअस। टेम्पेस्चुअस का मतलब होता है जहां पे बहुत ही एंगर हो, वायलेंस हो, ठीक है। अगर मेरी विंड जो है बहुत ही एंगर से चल रही है, वो बिल्कुल ऐसे चल रही है, तब भी हमारा शिप जो है वो आ, क्या कहते हैं, स्मूथली नहीं चल पाएगा। बॉयस्ट्रस का मतलब क्या होता है, बहुत ही रफ होना। आप ये कह सकते हो कि हमारा टेम्पेस्चुअस, बॉयस्ट्रस होना, ये सब ये सिनोनिम वाली बात हो गई, ठीक है। बहुत ही रफ हवा चल रही है, बहुत ही एनर्जेटिक, बहुत एनर्जी से हवा चल रही है, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बॉयस्ट्रस हो जाएगा। जब हमारी विंड जो है वो बहुत फेवरेबल होगी तभी हमारा शिप जो है वो बहुत स्मूथली चल पाएगा। बात आ रही समझ में? मैं आप लोगों की ग्रामर, वोकैबुलरी, हर एक टाइप का क्वेश्चन जो है बेटा इन प्रैक्टिस इसके अंदर करवाना चाहता हूँ, सो that आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए, आपको हर एंगल से चीज़ें समझ में आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है Ishwar Chandra Vidyasagar uses the ancient text to, uh, to suggestion that the window could remarry, the widow could remarry. अब यहाँ पे देखो अगेन uh, हमें सेंटेंस इंप्रूवमेंट कहा है कि भाई हमें सेंटेंस इंप्रूवमेंट बताना है कि इस सेंटेंस के अंदर हम कहाँ इंप्रूव कर सकते हैं। देखते हैं भाई, ईश्वरचंद विद्यासागर जी जो है ये हमारे क्या हो गए, ये हो गए हमारे सब्जेक्ट बेटा। पार्ट ऑफ स्पीच वाइज देखोगे नाउन, नाउन के अंदर भी क्या है, प्रॉपर नाउन, ठीक है। अब सब्जेक्ट मेरे क्या है बेटा, यहाँ पे सब्जेक्ट है मेरे सिंगुलर, ठीक है, ईश्वरचंद विद्यासागर, ठीक है, सिंगुलर है। तो यहाँ पे देखते हैं यूजेस जो है मेरी क्या है बेटा, मेन वर्ब है, ठीक है। The ancient text to suggestion, uses the ancient text to suggestion that the widow could marry, ये तो मेरी मेन वर्ब होगी। देखो सिंगुलर अगर मेरा है यहाँ पे, तो यहाँ पे मेरी वर्ब भी सिंगुलर आएगी, विच मेक सेंस, जो कि मेरा बिल्कुल ठीक है। Uses what, uses the text, तो एक्चुअल में इस मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट क्या है, इस मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट है ये टेक्स्ट, ठीक है, जो कि part of speech wise noun है, नाउन के अंदर भी कॉमन नाउन है। अब टेक्स्ट कैसा, टेक्स्ट है एंशिएंट, तो ये मेरा क्या है, इसका क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया, ठीक है, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा है ये एंशिएंट, उसकी क्वालिटी बता रहा है, तो क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया। अब यहाँ पे जो है Ishwar Chandra Vidyasagar uses the ancient text. अगर मैं आपसे बोल रहा हूं कि बेटा, अगर मैं आपसे बोल रहा हूं वाई, अगर मैं आपसे बोल रहा हूं why Ishwar Chandra Vidyasagar uses the ancient text, तो आप बोलोगे कि टू सजेस्ट, टू सजेस्ट, भाई उन्होंने सजेशन देने के लिए ही तो जो एंशिएंट टेक्स्ट का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे हमेशा से ध्यान रखना कि भाई क्यों यूज किया है, क्यों यूज किया है, इसका आंसर हमें कैसे मिल रहा है, वाई से मिल रहा है, ठीक है। तो वाई से जब कभी भी हमारा वर्ब का आंसर हमें मिलता है और ये टू के साथ आता है, देखो टू के साथ जो है अगर मुझे वाई का आंसर मिल रहा होता है तो हमेशा वर्ब मेरी अपनी बेस फॉर्म के अंदर आती है, जिसको हम क्या कहते हैं बेटा, जिसको हम कहते हैं इन्फिनेटिव।
ठीक है, इन्फिनेटिव कहते हैं, और इन्फिनेटिव भी कैसा, इन्फिनेटिव अपनी एडवर्ब, एडवर्ब वाला इन्फिनेटिव होता है हमारा, ठीक है। देखो इन्फिनेटिव जो है बेटा हमारा, बहुत सी बुक्स के अंदर आप पढ़ोगे इन्फिनेटिव हमारा नाउन की तरह यूज होता है, बट इन्फिनेटिव हमारा एडवर्ब की तरह भी इस्तेमाल होता है। जब कभी भी हमारा इन्फिनेटिव जो है वो एज अ नाउन इस्तेमाल हो रहा होता है तो हमारा वो व्हाट का आंसर कर रहा होता है, लेकिन जब कभी भी हमारा इन्फिनेटिव जो है वो वाई का आंसर करता है तो हमारा जो है एडवर्ब की तरह काम करता है, ठीक है। देन उसके बाद अगर मैं आगे देखता हूँ तो दैट मेरा क्या हो गया बेटा, कंजंक्शन हो गया, ठीक है, this is our conjunction. Then उसके बाद जो मेरा विडो है, विडो मेरा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा, विडो कुड मेरा क्या हो जाएगा, मेन वर्ब, मेरा सॉरी हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा, क्योंकि ये मेरा क्या है बेटा यहाँ पे मॉडल है, ठीक है। कुड री मैरी, अब देखो री मैरी मेरा क्या हो जाएगा, री मेरा, री मैरी हो जाएगा मेरा मेन वर्ब, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं जरा, यहाँ से अगर मैंने तुम लोगों को बोला है कि यहाँ पे जो मेरी वर्ब की बेस फॉर्म है, टू के साथ वर्ब आता है वो अपनी बेस फॉर्म के अंदर, तो वो अपनी बेस फॉर्म के अंदर ही आएगा। तो यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ेगा, करेक्ट, टू सजेस्ट मेरा ठीक होगा, यहाँ पे टू सजेस्ट मेरा अप्रोप्रिएट एकदम आंसर होगा, ठीक है। बात आ रही है समझने? तो देखते बेटा यहाँ पे use the ancient text, use the ancient text, ठीक है, use the ancient text to suggest, अच्छा ये रहा, use the ancient text to suggest, okay okay, no improvement तो देखो होगा नहीं, नो इंप्रूवमेंट तो हमारा होगा नहीं, टू सजेशंस, टू सजेशंस भी मेरा नहीं होगा, सिर्फ सजेस्ट लिखा है यहाँ पे। अच्छा अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे इन्होंने फिर यूज्ड क्यों लिखा है, आप बोलोगे कि सर आपने तो यूजेस यहाँ पे लिया हुआ है। देखो भाई यहाँ पे बात जो है कुड रीमैरी लिखा हुआ है, मतलब कि बात मेरी पास्ट टेंस के अंदर चल रही है। अब जब बात मेरी पास्ट टेंस के अंदर चल रही है जनाब, तो जाहिर सी बात है ना कि आपकी मेन वर्ब भी तो पास्ट टेंस के अंदर ही होगी। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, यूज्ड ही लिखूंगा। तो यस मेरा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरा option number A, that is Ishwar Chandra Vidyasagar use the ancient text to suggest that widow could remarry. Sorted, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई दुख, कोई दर्द, कोई पीड़ा, कोई कष्ट इसके अंदर आई होप नहीं होगा। ये अंडरस्टैंडिंग जब आप ब्रॉड लेवल पे लेके जाओगे ना बेटा, तब आपको सेंटेंस पढ़ते ही पकड़ लोगे, एक सेंटेंस की गर्दन पकड़ लोगे एरर स्पॉटिंग के अंदर, ठीक है। एरर स्पॉटिंग के जो क्वेश्चन पकड़ते हैं ना, उनको मोड़ दोगे पकड़ते ही, ठीक है, कि हमसे बच के नहीं निकलोगे भाई। देख रहे हो हर एक जो आपका पार्ट ऑफ स्पीच है वो प्रॉपर क्या कह रहा है, उसकी क्या फंक्शनिंग है, ये क्लैरिटी होना बहुत ज़्यादा आप लोगों को ज़रूरी है, ठीक है। इस पे थोड़ा सा एनर्जी आपको ज़्यादा डालनी है। देखो अ College, अ स्कूल और College in which one has been educated. देखो बेटा अब यहाँ पे ना बहुत कंफ्यूजन होती है यार। देखो अगर बात करता हूँ, लेट्स से मान लेते हैं ये हूँ मैं, ठीक है, ये हूँ मैं, ओके भाई मान लिया हमने।
ठीक है। इसके आगे तुम अगर ये लिख लोगे ना ए आर डबल ई, ठीक है, तो ये मेरा इंस्टाग्राम भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हूँ मैं। मैंने अपनी ग्रेजुएशन कहाँ से की है? मैंने अपनी ग्रेजुएशन की है Shaheed Sukhdev college of business studies से, ठीक है। तो मैं यहाँ से पास आउट हूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी का कॉलेज है भाई। अच्छा जी, अब उसके बाद यहाँ पे क्या है, अगर मैं बोलूँगा कि एस एस सी बी एस मेरा क्या है, तो S S C B S मेरा अल्मा माटर है। क्या है? अल्मा माटर है, ठीक है, अल्मा माटर है। लेकिन मैं S S C B S का क्या हूँ? मैं S S C B S का एल्यूमिनाई हूँ। यहाँ पे बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं भाई साहब, बच-, मैंने देखा लोग S S C B S को ही, अपने कॉलेज को ही एल्यूमिनाई, नहीं एल्यूमिनाई तो आप हो भाई, S S C B S आपका अल्मा माटर है। तो यहाँ पे उसने क्या पूछा है कि कॉलेज या फिर स्कूल जहाँ से आप एजुकेट हुए उसको क्या कहते हैं? उसको अल्मा माटर कहते हैं, उसको एल्यूमिनाई कतई नहीं कहते, ठीक है। मेंटोर तो वो होता है जिस जिनको हम फॉलो करते हैं, जिनकी गाइडेंस के अंदर हम चीज़ें करते हैं। और ग्रेजुएट का मतलब जो होता है कि भाई अपने प्लस टू के बाद जो है प्लस थ्री भी कर लिए, ठीक है, तो उस डिग्री को हम क्या कहते हैं, अपना ग्रेजुएशन कहते हैं। कोई दिक्कत इसके अंदर? आई होप नहीं होगी। चलो जनाब आगे। The flower smell so sweetly that I want to pluck them. अच्छा, फ्लावर जो है बहुत स्वीट स्मेल कर रहा है कि मेरा मन कर रहा है कि उनको मैं प्लक कर लूँ, उनको मैं तोड़ लूँ। एक चीज़ ध्यान रखना हमेशा, यहाँ पे काम क्या हो रहा है, स्मेल होना है ना, लेकिन क्या यहाँ पे कोई एक्शन हो रहा है? नहीं, यहाँ पे कोई एक्शन नहीं हो रहा। भाई मैं ट्रक को खींच रहा हूँ, यहाँ एक्शन है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, यहाँ एक्शन है, बट फ्लावर जो है वो स्मेल अच्छा कर रहे हैं, यहाँ पे कोई एक्शन नहीं है, यहाँ पे स्टेट है। तो यहाँ पे स्मेल मेरा एक्चुअल में क्या है, ये मेरी स्टेटिव वर्ब है बेटा। क्या है? स्टेटिव वर्ब है। और एक चीज हमेशा ध्यान रखना मेरे बेटा कि जब कभी भी आपकी स्टेटिव वर्ब आती है, जब कभी भी आपकी स्टेटिव वर्ब आती है उसके बाद हमेशा से ही मेरा जो है एडजेक्टिव आता है, ठीक है, उसके बाद हमेशा से ही एडजेक्टिव आता है, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। आप किसको बोल, आप किसी को बोलते हो ना यू लुक सो गुडली तो नहीं बोलते, है ना, यू लुक सो गुड, आप गुड बोलते हो, क्यों बोलते हो? क्योंकि गुड मेरा एडजेक्टिव है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो अब स्मेल कौन कर रहा है बेहतर, फ्लावर करे तो फ्लावर मेरा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद सो स्वीटली नहीं होगा क्योंकि स्वीटली मेरा एडवर्ब होता है और स्मेल क्योंकि मेरा स्टेटिव वर्ब है तो यहाँ पे मेरा एडजेक्टिव आना है जो कि मेरा क्या होगा, स्वीट होगा। The flower smell so sweet that, अब देखो दैट मेरा क्या है बेटा, दैट है मेरा यहाँ पे कंजंक्शन, क्या है, कंजंक्शन, ये है मेरा कंजंक्शन। अब उसके बाद आई मेरा क्या है बेटा, सब्जेक्ट है, आई मेरा सब्जेक्ट हो गया, वांट मेरा क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया। उसके बाद to pluck, I want what. अब देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और सिखा दूं, मैं अभी बता रहा था ना आपको जीरंट, अ, उसके बारे में, अ, क्या कहते हैं, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है हमारी जब आती है तो वो नाउन की तरह भी काम करता है। तो यहाँ पे एक बात इसको ध्यान से समझो, ये देखो I want what, I want what.
ठीक है, आई वॉन्ट वॉट, तो ये मेरा क्या आ रहा है भाई, यहाँ पे मेरा देखो टू प्लस वर्ब अपनी बेस फॉर्म के अंदर आ रही है, ठीक है, टू प्लस वर्ब अपनी बेस फॉर्म के अंदर आ रही है और ये मुझे वॉट का आंसर कर रहा है। तो ये यहाँ पे बेस फॉर्म की तरह आ रही है और अपना नाउन की तरह काम कर रहा है। हमेशा जो भी नाउन होगा आपका वो आपको व्हाट, हु और हुम का आंसर करता है, ठीक है। तो ये मेरा व्हाट का आंसर कर रहा है, तो ये टू प्लग मेरा क्या है, ये टू प्लग मेरा एक्चुअल में इन्फिनेटिव है। क्या है, इन्फिनेटिव है, जो कि यहाँ पे नाउन की तरह काम कर रहा है। Sorted. I want to plug, I I want to pluck what, pluck, pluck them. अब देखो क्योंकि इस प्लग के अंदर भी वर्ब है तो ये वर्ब अपना ऑब्जेक्ट लेगी, तो ये देम मेरा एक्चुअल में है क्या, ये देम है बेटा मेरा ऑब्जेक्ट ऑफ जीरंड, ठीक है, ये है मेरा ऑब्जेक्ट ऑफ जीरंड। ये डेप्थ की क्लैरिटी जिस दिन आप लोगों को पड़ गए ना भाई, मतलब मैं अब सच बता रहा हूँ, जो अगर मेरा कोई पेड कोर्स वाला बच्चा ये वीडियो देख रहा होगा ना, वो इतना एंजॉय कर रहा होगा इस वीडियो को, और मतलब जो नए बच्चे इसमें से जुड़ रहे हैं उनको इतने ब्रॉड लेवल पे क्लैरिटी मिल रही होगी कि हाँ एक्चुअल में ये this is the correct way, this is the correct way, कभी जिंदगी के अंदर गड़बड़ होगी ही नहीं। ये रूल रट लो, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ये वो सब हटा दो, कुछ नहीं है भाई। कॉन्सेप्चुअली चलोगे, हाँ मैं ये आपको ज़रूर कहता हूँ कि इंग्लिश के अंदर जो है वो पाँच से सात परसेंट ऐसी चीज़ें हैं जो रट्टा मारनी पड़ती है, वो तो रट, बिना रट्टे होगा ही नहीं, ठीक है। लेकिन आपके पास जो है 95, 93 से 95% ऐसी चीज़ें हैं, इसको बहुत कॉन्सेप्चुअली आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा करेक्ट आंसर क्या होगा, sweet, smell so sweet, option number C मेरा करेक्ट होगा भाई, ठीक है। देखो हमें सीखनी एक चीज़ होती है, उसके चक्कर में हम इतना कुछ जो है वो सीख जाते हैं बेटा, ठीक है। ये फ़ायदा होता है जब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज के अंदर बैठ रहे होते हैं तो एक ही जगह पे हमारी बहुत सारी चीज़ें क्लैरिटी हो रही होती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हमें क्या बोला है, in this question out of the four alternatives choose the one which can be substituted to the given word, ठीक है। ये हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है बेटा। इनकेपेबल ऑफ पेइंग डेट, जो डेट नहीं पे कर पाते उन्हें हम क्या कहते हैं। देखो ऑब्सोलीट का मतलब होता है समथिंग विच इज आउटडेटेड, जो बहुत पुरानी हो गई है उसको हम ऑब्सोलीट कहते हैं। करप्ट का मतलब होता है भ्रष्ट होना, जो कि अंडर द टेबल पैसे वगैरह लेते हैं उनको हम क्या कहते हैं, करप्ट कहते हैं। एक्स्ट्रावेगेंट हमारा क्या होता है, एक्स्ट्रावेगेंट वो होता है जो कि बहुत खर्चीला होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई खर्चीला होगा तो जाहिर सी बात है वो इनकेपेबल ऑफ डेट तो वाला होगा ही नहीं, ऐसा तो होगा नहीं कि वो अपना लोन नहीं चुका पा रहा। करप्ट का यहाँ पे कोई मतलब ही नहीं है, पुरानी आउटडेटेड चीज़ का कोई मतलब ही नहीं है। इंसॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, इंसॉल्वेंट का मतलब होता है हमारा दिवाला निकलना। तो अगर दिवाला निकल जाएगा तभी आप जो है केपेबल नहीं रहोगे डेट पे करने के लिए। तो this is the correct answer. Sorted, कोई दिक्कत कोई परेशानी आई होप आप लोगों को नहीं होगी। देन उसके बाद आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बेटा I am very much pleased to see you here, अच्छा हेयर टुडे, अच्छा I am very much please. तो यहाँ पे देखो हमेशा ध्यान रखना बेटा दो चीज़ें आपकी, एक होता है वेरी और एक होता है आपका मच या फिर वेरी मच। देखो एक हो गया आपका वेरी, दूसरा हो गया बेटा आपका मच, या फिर वेरी मच, ठीक है। अब इन दोनों के अंदर अगर हम फ़र्क समझे, वेरी जो है ना वो हमेशा ही पॉजिटिव डिग्री के साथ आता है, ठीक है। मच या फिर वेरी मच जो है वो आपका हमेशा कंपैरेटिव डिग्री के साथ आता है। ये बात अगर आपके दिमाग के अंदर है, चीज़ें बहुत क्लैरिटी से आपको समझ में आएंगी। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ आपको, अ, this book is very good, मैंने आपको एक सेंटेंस दिया, this book is very good, ठीक है। तो अगर आप इस सेंटेंस का पोस्टमार्टम करना शुरू करोगे तो इज मेरा क्या है बेटा, लिंकिंग वर्ब है, ठीक है। ये बुक मेरा क्या है बेटा, सब्जेक्ट है। पार्ट ऑफ स्पीच वाइज क्या है, नाउन, नाउन के अंदर भी क्या है बेटा मेरा, कॉमन नाउन, ठीक है। ये बुक को लिंक कर रहा है किससे कि ये बुक देखो, ये बात क्या कह रहा है कि ये जो बुक है, ये जो आपकी बुक है, ये बुक जो है क्या है, गुड है। यही इस बात का मतलब है ना, यही इस बात का मतलब है। तो यहाँ पे ये जो इज है बेटा, ये इज एक्चुअल में कर क्या रहा है, ये, ये लिंक कर रहा है, ये लिंकिंग वर्ब की तरह काम कर रहा है। किसको लिंक कर रहा है, इस सब्जेक्ट को जो कि मेरा बुक है, किससे, ऑब्जेक्ट से, जो कि इसका क्वालिटी बता रही है। तो ये एडजेक्टिव, अ, मेरा क्या होगा, गुड मेरा क्या होगा, मेरा एडजेक्टिव होगा, ठीक है। पार्ट ऑफ स्पीच वाइज हम इसको सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं, ठीक है। एडजेक्टिव भी है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी है। तो ये क्या है बेटा मेरा, ये है मेरा एडजेक्टिव और ये है मेरा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी, ठीक है। अब उसके बाद वेरी गुड, ये बुक बहुत अच्छी है, मतलब कि मैंने उस बात की इंटेंसिटी बढ़ा दी, मैंने उस बात की इंटेंसिटी बढ़ा दी। तो ये वेरी मेरा क्या है बेटा, adverb of degree, this is my adverb of degree. अब इस बात को जरा और ध्यान से समझो, यहाँ पे मैंने क्या बोला कि भाई वेरी जो आता है वो हमेशा से ही पॉजिटिव डिग्री के अंदर आता है। अब ये पॉजिटिव डिग्री का मतलब क्या होता है भाई, मैं आपको कह रहा हूँ गुड, फिर उसके बाद हमारा होता है बेटर, फिर होता है हमारा बेस्ट, ठीक है। यहाँ पे देखो जो हमारे एडजेक्टिव होते हैं उसकी ये जो पहली डिग्री होती है उसको हम कहते हैं पॉजिटिव डिग्री, ठीक है। जो सेकंड डिग्री होती है उसको हम कहते हैं कंपैरेटिव डिग्री, और जो थर्ड डिग्री होती है उसको हम कहते हैं बेटा सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये पॉजिटिव डिग्री है इसी के साथ हमेशा हमारा वेरी आएगा, ठीक है। समझ रहे हो इस बात को? अगर मैं आपसे मान लो एक सेंटेंस कह रहा हूँ, this book is much better than that book, चलो लिख ही लेते हैं इस बात को भी। मैंने आपसे बोला this book is much better than that book, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है बेटा, मैंने कंपैरेटिव डिग्री लगाई है, इसलिए मैंने यहाँ पे मच लगाया है। मैं यहाँ पे चाहता तो वेरी मच भी लगा देता, this book is very much better than that book. तो हमेशा हमें माइंड में रखना क्या है कि मेरा मच और मेरा वेरी मच जो है वो हमेशा ही कंपैरेटिव डिग्री के साथ आता है, सॉर्टेड, कोई दिक्कत इसके अंदर? अच्छा, अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है भाई, यहाँ पे मुझे दिया हुआ है I am very much pleased. अच्छा अब एक बात बताओ, कंपैरेटिव प्लीजर तो कुछ होता नहीं है, ऐसा तो कुछ भी नहीं होता प्लीजर। तो यहाँ पे ये क्या है, मेरा प्लीज पॉजिटिव डिग्री है, तो यहाँ से भी मुझे क्लैरिटी मिल रहा है कि यहाँ से मेरा वेरी मच तो नहीं आएगा, यहाँ से मेरा सिर्फ और सिर्फ वेरी ही आएगा। तो I am very please to see you here today होना चाहिए, समझ रहे हो। अब एक बार जो है सेंटेंसेस को देख लेते हैं। भाई देखो ऐसा तो है नहीं कि कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगी, वो तो हमें पकड़ में आई गई है। Very pleasing, I am very pleasing to see you, तो यहाँ पे कॉन्टिन्यूस वाली कोई बात नहीं है, ठीक है, तो वेरी प्लीजिंग नहीं होगा। अब दूसरी एक चीज़ और समझ लो, आज मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई एक होता है हमारा टू मच और एक होता है हमारा मच टू, ठीक है, ध्यान से रखना, एक होता है हमारा मच टू, एक होता है बेटा हमारा टू मच। इसको भी याद करने का मैं आपको हमेशा से एक बहुत सही चीज़ बताता हूँ। मच टू ऐसे दिमाग में रखो, मच टू ग्रेटफुल, ठीक है, मच टू ग्रेटफुल, ठीक है, एंड टू मच ग्रेट, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना बेटा कि आप लोगों का टू मच के बाद हमेशा ही नाउन आता है, ठीक है, और मच टू के बाद हमेशा ही आपका जो है बेटा एडजेक्टिव आएगा, हमेशा ही आपका एडजेक्टिव आएगा। तो यहाँ पे देखो I I am too much pleased, actually में मेरा यहाँ पे प्लीज्ड जो है ये प्लीज्ड मेरा एडजेक्टिव है, तो यहाँ पे मेरा टू मच तो वैसे भी नहीं आना है, यहाँ पे मेरा टू मच तो वैसे भी ना है, तो ये तो ऑप्शन ही गलत दिया हुआ है, ठीक है। वेरी प्लीज जो है वो मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि I am very please to see you here today. अब देख रहे हो ये इतनी सी बात के लिए मैंने जो है वो सारे चिट्ठे आपको समझाए हैं। इस एक एक चिट्ठे को भी अगर आपने दिमाग में रख लिया ना, आपकी अंडरस्टैंडिंग का लेवल बहुत हाई हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा हाई, ठीक है। नेक्स्ट देखो, the committee reach dash decision regarding the appointment of the chairman, ठीक है। अब देखो कमेटी जो है वो एक डिसीजन पे पहुँची है, तो कमेटी डिसीजन पे पहुँची है तो एक मत डिसीजन ही तो होगा ना कमेटी का है तो, ठीक है। अलग अलग तो कमेटी के डिसीजन होते ही नहीं है। कमेटी बनाई किस लिए जाती है? ताकि वो किसी मुद्दे को डिस्कस करे और उसके ऊपर एक यूनानिमस आपको जो है जवाब दे, ठीक है। तो यहाँ पे द कमेटी रीच कंपैटिबल, देखो कंपैटिबल का मतलब होता है अनुकूल होना, जैसे कि अ, दो लोग हैं आपस में, they will check their compatibility, है ना, वो चेक करेंगे कि हाँ भाई हमारी आपस में कंपैटिबिलिटी है या नहीं है, हम आपस में हमारी अंडरस्टैंडिंग मैच हो रही है या नहीं हो रही, तब हम अपनी लाइफ का डिसीजन लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे ऐसा कुछ कंपैटिबिलिटी वाली तो बात हो नहीं रही है, तो that means यहाँ, यहाँ से तो मैं जाऊँगा नहीं। यस, मेरा आंसर जो है वो यूनानिमस होगा। यूनानिमस का मतलब होता है एक मत होना, एक मत होकर जवाब देना, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पलरी का मतलब होता है आपका, जैसे कि वो होते नहीं कुछ लोग अपने खानदान के अंदर कुछ एक एग्जाम्पल सा सेट कर देते हैं, फिर हमारे घर वाले हमारे पीछे पड़ जाते हैं कि उसको देखो वो कितना अच्छा कर रहा है, तुम क्या कर रहे हो अपनी लाइफ के अंदर, तो उसको हम कहते हैं एग्जाम्पलरी, ठीक है।
एग्रीएबल मतलब होता है किसी चीज़ के साथ अग्री करना, दैट इज एग्रीएबल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा बेटा, यूनानिमस हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप बेटा आपको जो है वो क्लैरिटी मिली होगी और मैंने हर एंगल से मैं इस सीरीज़ को जो है प्रॉपर कंटिन्यू रखूँगा। मैं आपको फिर से जो है चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ। आप लोगों को डेली बेसिस पे जो सिक्स आवर्स की मेरी वीडियो है वो देखनी है वोकेबलरी वाली, उसी के साथ मैंने ग्रामर की फाइव आवर की वीडियो भी डाली है, वो भी पैरेलली देखते रहो पूरे दिन के अंदर जो है पहले छः घंटे में से जो है पंद्रह बीस मिनट की वीडियो देख ली एक दिन में, फिर पाँच घंटे वाली में से पंद्रह बीस मिनट की जो है वीडियो देख ली वो, ठीक है। फिर उसके बाद आप सीक्वेंस के अंदर जो चल रहे जो मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है उसको सीक्वेंस के अंदर जो है वो कंप्लीट करना शुरू करो। मतलब ये लगा लो कि दिन का आप दो से ढाई घंटा जो है वो मुझे दे दो, चैनल के ऊपर मैंने सारा कंटेंट डाला हुआ है। और ये प्रैक्टिस के सेशंस जब तक जब जब आपके पास आते रहेंगे इन प्रैक्टिस के सेशंस को करते चले जाओ और कुछ उठाने की ज़रूरत नहीं पड़नी। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही बेस्ट ऑथेंटिक और जेन्युइन वीडियोस मैं हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। मिलता है इसी किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.